नमस्कार, मैं हूँ आयुषी वत्स और आप देख रहे हैं Gcp News. एक नज़र दिन भर की खबरों पर। पूर्णिया में दसवीं के छात्र ने बना डाले 18 Drone, आर्मी और किसानों की करना चाहते हैं मदद। Bihar में कोरोना संकट के बीच आज से नौवीं से बारहवीं के सरकारी School, कॉलेज और निजी शिक्षण संस्थानों में पढ़ाई शुरू हो गई है। पटना के राजकीय बालिका उच्च विद्यालय Chitkohra, Saint Michael high school, Kamla Nehru school समेत भागलपुर के चुनिहारी टोला झुनझुनवाला आदर्श बालिका उच्च विद्यालय, मारवाड़ी पाठशाला School समेत प्रदेश के विभिन्न स्कूलों में 60 से 70 फ़ीसदी तक बच्चों की उपस्थिति रही। Bihar में अब रोड एक्सीडेंट में एक की मौत पर भी पीड़ित परिवार को मिलेगी चार लाख रुपए की सहायता। भागलपुर में लेमन ग्रास से बनी हर्बल चाय की मांग अब अमेरिका में भी बढ़ी, बढ़ रही है ऑनलाइन डिमांड। Bihar में अब ट्रेनिंग के दौरान पुलिसकर्मियों को नहीं लगेगी ड्यूटी, मुख्यालय ने जारी किया आदेश। Bihar में एक दिन में एक बूथ पर 100 लोगों को कोरोना का टीका दिया जा सकेगा। Bihar में कोरोना के खिलाफ जंग में टीकाकरण की तैयारी शुरू हो गई है और इसका ड्राई रन भी हो चुका है। Bihar का मौसम शुष्क बना हुआ है। पिछले 24 घंटों में राज्य के अधिकतर जिलों में बादल छाने से न्यूनतम तापमान से तेज़ी में बढ़ोतरी हुई है। वहीं दिन का तापमान आंशिक रूप से गिरा है। राज्य के उत्तरी भाग में आंशिक बूंदाबांदी के आसार हैं। पुलिस मुठभेड़ के दौरान राहगीर के मारे जाने के मामले में पटना हाईकोर्ट ने Bihar सरकार को चार सप्ताह के भीतर 10 लाख रुपए का मुआवजा देने का आदेश दिया है। तय समय के भीतर मुआवजे की राशि का भुगतान नहीं करने पर 24 प्रतिशत सालाना ब्याज के साथ भुगतान करना होगा। केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती की ओर से आयोजित Bihar पुलिस संगठन में चालक सिपाही भर्ती की लिखित परीक्षा में कदाचार व दूसरे के स्थान पर परीक्षा देने के आरोप में कुल 19 फर्जी अभ्यर्थियों को गिरफ़्तार कर जेल भेज दिया गया। इनमें 16 फर्जी अभ्यर्थियों को गिरफ़्तार पत्रकार नगर, एक कंकरबाग तथा दो फर्जी अभ्यर्थियों दरभंगा से पकड़ा गए। भोजपुर के जगदीशपुर स्थित वीर कुंवर सिंह किला मैदान में आगामी 5 जनवरी को जन अधिकार पार्टी के सुप्रीमो पप्पू यादव की आयोजित सभा पर एसडीएम ने रोक लगा दी है। एसडीएम का आदेश है कि किले में सभा नहीं हो सकती है। भागलपुर में सोमवार को सरकारी विद्यालयों के साथ कुछ निजी विद्यालय भी खुले। इन स्कूलों में कोरोना गाइडलाइन को लेकर कई तरह की कमियाँ देखी गई। कहीं सैनिटाइजिंग मशीन खराब दिखी तो कहीं थर्मल मशीन। छात्रों को School की तरफ़ से मास्क भी नहीं मिला।
छपरा में एन एच सात सौ बाईस पर पोल्ट्री का सामान ले जा रहे टेंपो सवार दो लोगों को ट्रक ने पीस डाला। ट्रक चालक फरार हो गया। विरोध में दो घंटे जाम रहे। सुशील कुमार मोदी की मांग, वैक्सीन को फ्रॉड बताने वाले बयान पर सफाई दे राहुल। गया के गुरुआ में उद्घाटन के बाद फिर गिरा जल मीनार। मोटर ऑन करते ही जमींदोज को हो गई पानी की टंकी। Bihar के सुपौल के राधोपुर थाना इलाके के सिमराही बाजार में शनिवार रात भागलपुर के डीएम सुब्रत सेन के पैतृक आवास में चोरी की घटना को अंजाम दिया गया। स्कॉर्पियो से पहुँचे चोरों ने डीएम समेत आसपास के तीन अन्य घरों में भी चोरी की। हालाँकि बाद में ग्रामीणों के द्वारा फायरिंग करने पर चोर वहाँ से फरार हुए। इस दौरान राधोपुर थानेदार को आठ बार फोन किया गया, लेकिन थानेदार ने फोन नहीं उठाया, जिससे चोर आराम से लाखों रुपए के सामान लेकर चलते बने। धन्यवाद।
ग्रामीण एवं देश विदेश की अनोखी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।